नमस्कार दोस्तों, railway ki pathshala में आपका स्वागत है। दोस्तों एक बहुत बड़ी अपडेट, जो नई भर्ती आने वाली है सेंट्रल गवर्नमेंट में, जो कि दोस्तों 10 लाख वैकेंसी सेंट्रल गवर्नमेंट देने का वायदा कर रही है। तो उसमें दोस्तों यहाँ पर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। कल दोस्तों पीएम ऑफिस की तरफ से यहाँ पर ऑफिशियल तरीके से यहाँ पर बताया गया है कि इनकी 22 अक्टूबर यानी कि कल के दिन दोस्तों एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर होने वाला है। और दोस्तों इसमें रोजगार मेला एक तरीके से आयोजित किया जाएगा। अब इसमें क्या होगा कि आपको बताया जा सकता है कि भाई कौन-कौन से डिपार्टमेंट में कौन-कौन सी भर्ती आएंगी और कौन-कौन सा आपका डिपार्टमेंट करवाएगा, जैसे एसएससी में कितना आएगा, रेलवे में कितना आएगा, ये सब कुछ आपको कल यहाँ पर बताया जा सकता है। और यहाँ पर सब कुछ आपको क्लियर कर दिया गया है, पूरा यहाँ पर बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, रेलवे भर्ती के लेटेस्ट एंड ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब।
और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको दिवाली के इस पावन पर्व पर टेक्स्ट बुक की तरफ से आने वाले एक महा ऑफर के बारे में बताना चाहूँगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप किसी भी इंडिविजुअली जैसे एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, डिफेंस या किसी की दोस्तों सुपर कोचिंग यहाँ पर टेक्स्ट बुक की तरफ से बाई करते हैं तो नॉर्मली दोस्तों आपको अप्रोक्सीमेटली सिक्सटीन थाउजेंड यहाँ पर पे करने पड़ते हैं। लेकिन दोस्तों अभी यहाँ पर इनके प्लेटफॉर्म पे एक शानदार ऑफर चल रहा है जो 22 अक्टूबर तक वैलिड है। इसमें दोस्तों आपको 90% से भी ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा आप हमारा Coupon Code इस्तेमाल करेंगे तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों आप चार एग्जाम की एक साथ तैयारी मात्र 899 में एक साल के लिए यानी कि 12 महीने के लिए कर सकते हैं। इसमें दोस्तों आपके सारे जो भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो प्री हो, मेंस हो, phase one, phase two, written exam जो भी होती है सारी कवरअप है। और दोस्तों यहाँ पर अगर मैं बड़ी बड़ी एग्जाम की बात करूँ तो एसएससी के सारे एग्जाम कवर होंगे, CGL, GD, constable, CHSL, MTS, bank के एसबीआई आपका चाहे क्लर्क हो, चाहे पीओ हो, सीडीएस हो, रेलवे, ग्रुप डी, एनटीपीसी या जो भी कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम होती है, सबके लिए आपका बेनिफिशियल है। तो दोस्तों एक जो महा ऑफर है इसको आप इस मौके पर दोस्तों इस ऑफर को जरूर बाय कीजिएगा। अभी एसएससी में बहुत सारी वैकेंसी निकलने वाली है जिनके एग्जाम यहाँ पर रिसेंट होने वाली है। तो दोस्तों आप इस जो ऑफर है इसका लाभ उठाइए। वीडियो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक दिया गया है, वहां से दोस्तों आप जो है इसको परचेज कर सकते हैं। और दोस्तों आप हमारा Coupon Code इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आप हमारा Coupon Code RPS इस्तेमाल करेंगे तो दोस्तों आपको अलग से 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, वहां से दोस्तों आप इसको परचेज कर सकते हैं।
तो यहाँ पर मैंने पीआईबी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ऑफिशियल साइट खोल रखी है और ये ऑफिशियल है, कोई फर्जी नहीं है। और यहाँ पे आप देखेंगे पीएम ऑफिस की तरफ से ये यहाँ पर नोटिस यहाँ पर डाला गया है। तो यहाँ पे देखिए, प्रधानमंत्री 22 अक्टूबर को 10 लाख कर्मियों के लिए भर्ती का अभियान करेंगे, रोजगार मेला का आयोजन करेंगे। पहले चरण में पिचहत्तर हज़ार नई नियुक्तियां की जाएंगी। नवनियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र सौंपे जाएंगे, यानी कि ज्वाइनिंग लेटर दिए जाएंगे। भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने के लिए चयन प्रक्रिया को सरल और तकनीकी रूप में सक्षम बनाया जाएगा। यानी कि जो भर्ती प्रोसेस चल रही है, जैसे ग्रुप डी की बात करें या और भी आगामी भर्ती हैं, तो उसको फास्ट किया जाएगा और उसके लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा।
आगे बोला है कि यह कार्यक्रम युवाओं को नौकरी के अवसर प्रदान करने और नागरिक कल्याण सुनिश्चित करने के लिए सरकार की निरंतर प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करता है। यानी कि सरकार जो है लगातार छात्रों के लिए प्रतिबद्ध है, इस चीज़ को प्रदर्शित करता है। बाकी आपको पता है दोस्तों कि पहले भी ग्रुप डी 2019 में निकली हुई भर्ती थी, जिसको दोस्तों यहाँ पर चार साल बाद में कंडक्ट करवाया जा रहा है। तो ऐसे में प्रतिबद्धता ये तो आप ही बता सकते हैं कि सरकार कितनी प्रतिबद्ध है या नहीं, क्योंकि देखो चार साल बाद में ये भर्ती प्रोसेस है यहाँ पर हो रही है ग्रुप डी की, और एनटीपीसी का भी मामला ऐसा ही है कि एनटीपीसी के एग्ज़ाम को भी खींचा जा रहा है लगातार। अब यहाँ पर पूरा पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी 22 अक्टूबर को सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से 10 लाख कर्मियों के लिए भर्ती अभियान यानी कि रोजगार मेला का आयोजन करेंगे। समारोह के दौरान पिचहत्तर हजार नवनियुक्त कर्मियों को नियुक्ति पत्र भी सौंपे जाएंगे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री इन नवनियुक्त कर्मियों को संबोधन भी करेंगे। अब ये पिचहत्तर हजार नवनियुक्त कर्मचारी हैं वो गवर्नमेंट होंगे या फिर प्राइवेट होंगे, ये क्लेरिफाई नहीं है, क्योंकि मेरे हिसाब से अभी ऐसी कोई जॉब नहीं निकली है जिसमें जिसकी ज्वाइनिंग बाकी हो। देखो एनटीपीसी है उसका प्रोसेस अभी चल रहा है, वो अलग चीज़ है। अब सेवेंटी फाइव थाउजेंड की इन्होंने कौन सी वैकेंसी लटका रखी है जिसकी ज्वाइनिंग यहाँ पर देने बाकी है, ये तो दोस्तों कल ही पता लगेगा। और युवाओं को रोजगार के अवसर प्रदान करने और नागरिकों के कल्याण सुनिश्चित करने की प्रधानमंत्री की निरंतर प्रतिबद्धता को पूरा करने की दिशा में ये महत्वपूर्ण कदम होगा। दोस्तों ये तो आप खुद भी पता लगा सकते हैं कि जो मोदी सरकार है वो कितनी प्रतिबद्ध है, क्योंकि वैकेंसी तो टाइम पे निकालते हैं, लेकिन दिक्कत यह है कि उनका इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता, एग्ज़ाम थोड़ी डिले हो जाती हैं, तो बहुत सारी दिक्कत है। वो आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं कि आपका क्या मानना है इनके बारे में। प्रधानमंत्री के निर्देश अनुसार सभी मंत्रालय और विभाग मिशन मोड में स्वीकृत पदों की मौजूदा रिक्तियों को भरने में काम कर रहे हैं। हाँ, ये बात सही है कि मिशन मोड में अभी आपने देखा था कि जो वैकेंसी है वो बड़ी फास्ट यहाँ पर हो रही है। जैसे हमने ग्रुप डी के एग्ज़ाम को देखा, एग्ज़ाम शुरू होने के बाद रुकी नहीं और उसके बाद में आंसर की भी बहुत जल्दी आ गई। इसी प्रकार से आपने एनटीपीसी का प्रोसेस भी देखा होगा कि वो फटाफट हो रहा है। अब अब की बता रहा हूँ, पहले के बाद नहीं बता रहा। रिसेंटली जब से चार पाँच महीने से जो प्रोसेस है वो बहुत फास्ट हो रही है। देश भर के नए चयनित कर्मियों के लिए भारत सरकार के अड़तीस वो अड़तीस मंत्रालय है, थर्टी एट मिनिस्ट्रीज़, उनमें दोस्तों यहाँ पर सीटें वैकेंट हैं। नवनियुक्त जो कर्मी हैं उनमें देखो कौन कौन से पद हैं। इसमें दोस्तों आपको ग्रुप ए ग्रुप बी के जिन जिनको गैजेटेड ऑफिसर बोलते हैं, ग्रुप बी अराजपत्रित और ग्रुप सी, जिन पदों पर नियुक्ति की जा रही है उनमें केंद्रीय सशस्त्र बल, अब देखो ये यहाँ पर बता भी रखा है, केंद्रीय सशस्त्र बल, उप निरीक्षक, कांस्टेबल, एलडीसी, स्टेनो, पीए, आयकर निरीक्षक, एमटीएस अन्य शामिल है, जिनकी दोस्तों यहाँ पर ये हो सकता है कि नियुक्ति पत्र यहाँ पर देंगे।
ये भर्तियां मंत्रालय और विभागों द्वारा मिशन मोड में या तो स्वयं या यूपीएससी या एसएससी या भर्ती बोर्ड, रेलवे भर्ती बोर्ड जैसी परीक्षा एजेंसियों के माध्यम से करवाई जा रही हैं और शीघ्र भर्ती के लिए चयन प्रक्रिया को सरल और तकनीकी रूप से सक्षम बनाया जाएगा। और यहाँ पर ये नोटिस है कल का। बाकी दोस्तों आप खुद भी अपने राय शेयर कर सकते हैं कि यहाँ पर क्या मिशन मोड में 10 लाख जो भर्ती आएंगी वो किस प्रकार से यहाँ पर आ सकती हैं। बाकी देखो अच्छा है कि आपके पास एक अच्छा ऑप्शन मिल रहा है कि जिन्होंने तैयारी कर रखी है आ, वो थोड़ी सी और तैयारी कीजिएगा। मैथ रीजनिंग अपना सेम है तो आप इंग्लिश की और तैयारी कीजिए थोड़ा सा, और आप एसएससी के फॉर्म में यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नई भर्ती यहाँ पर आने वाली हैं बहुत सारी। बाकी मिलते हैं आपसे अगले अगले वीडियो में। वीडियो डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक दिया गया है, आप दोस्तों परचेज कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।